Hello guys, welcome to Attanni digital education. मैं अंकित सोनी आज लेकर आया हूँ anm के लिए रसायन vigyan के important question, जो कि इस एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए, समय बहुत ही कम बचा हुआ है, इन एग्ज़ाम की डेट बहुत ही नज़दीक आ रही है। सो चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस को और तैयारी शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन जो है, निम्न में कौन ऑक्सीजन नहीं है? अवक्षेपण, भोजन का पचना, श्वसन, दहन। तो सही आंसर जो है गाइस वो है अवक्षेपण जो है ऑक्सीजन ऑक्सीकरण नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन, नमक के घोल में सिल्वर नाइट्रेट का घोल डालने पर दही जैसे पदार्थ उत्पन्न होता है, यह कौन सी अभिक्रिया है? विस्थापन, उदासीनीकरण, संयोजन, अवक्षेपण। सही आंसर है, सही आंसर इसका देखेंगे उदासीनीकरण इसका जो है सही आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। संक्षारण किस प्रकार की अभिक्रिया है? अपचयन अभिक्रिया, अवक्षेपण अभिक्रिया, उपचयन अभिक्रिया या संयोजन अभिक्रिया। तो जो सही आंसर इसका है वो है उपचयन अभिक्रिया। संक्षारण उपचयन अभिक्रिया है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। किसी रासायनिक अभिक्रिया में ऑक्सीजन के अनुपात का बढ़ना क्या कहलाता है? अपचयन अभिक्रिया, उपचयन अभिक्रिया, ऊष्माशोषी अभिक्रिया या विस्थापन अभिक्रिया। तो सही आंसर जो है उपचयन अभिक्रिया है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर। निम्न में कौन सी अभिक्रियाओं में के युग्म हमेशा साथ साथ होते हैं? संयोजन और विघटन, अवक्षेपण और विस्थापन, उदासीनीकरण और विस्थापन, ऑक्सीकरण और अवकरण। तो सही आंसर जो है इसका उदासीनीकरण और विस्थापन है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर। सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अभिक्रिया से सोडियम क्लोराइड और जल बनते हैं, ये कौन सी अभिक्रिया है? ए उदासीकरण, विघटन, संयोजन और क्षेपण। तो गाइस इसका जो सही आंसर है वो है उदासीनीकरण। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं? प्रतिफल, अवकारक, अभिकारक या ऑक्सीकारक। सही आंसर है अभिकारक। किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ अभिकारक कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन, श्वसन किस प्रकार की अभिक्रिया है? ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, संयोजन अभिक्रिया, उपचयन अपचयन अभिक्रिया, द्वि अपघटन अभिक्रिया। तो सही आंसर जो है इसमें है ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। श्वसन ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। अगला क्वेश्चन, प्रबल अम्ल और दुर्लभ दुर्बल क्षारक से बने लवण का पी एच मान क्या है? सात से अधिक, सात से कम, दस और चौदह के बीच, चौदह से कम। सही आंसर है सात से कम। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्षारक को जल में घोलने पर क्या मुक्त होता होते हैं? O H ion, H plus ion, दोनों आयन या कोई आयन नहीं। तो सही आंसर जो है इसका O H आयन मुक्त होते हैं, इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन गाइस, दही में किस प्रकार का अम्ल पाया जाता है? लैक्टिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल, ऑक्सलेजिक ऑक्सजेलिक अम्ल, अन्य। सही आंसर जो है इसका है लैक्टिक अम्ल दही में पाया जाता है। किसी अम्ल में मुख्य रूप से एक परमाणु अवश्य मौजूद रहता है जो धातु से अभिक्रिया कर एक गैस उत्पन्न करता है। Hydrogen, oxygen, nitrogen, ammonia. तो जो इसका सही आंसर है वो है हाइड्रोजन। अगले क्वेश्चन, वे पदार्थ जिनके स्वाद खट्टा होते हैं और जो नीले लिटमस के घोल को लाल बनाता है कहा जाता है? अम्ल, लवण, भस्म, क्षारक। तो अम्ल इसका सही आंसर है। जल में घुलनशील भस्म क्या कहलाते हैं? क्षारक, क्षार, क्षारण, क्षरण। सही आंसर देखते हैं क्षार। जल में घुलनशील भस्म क्षार कहलाते हैं। अगले क्वेश्चन, निम्न में कौन प्रबल अम्लीय है? P H seven, P H fourteen, P H zero, P H three. सही आंसर जो है पी एच जीरो। लिटमस रंजक बैंगनी रंग का होता है जो निकाला जाता है। लाल लाइकेन, पत्ता गोभी, हल्दी, पेटूनिया फूल। तो जो सही आंसर है जो लाइकेन। अगला क्वेश्चन, शुष्क बुझा हुआ चूना पर क्लोरीन गैस की क्रिया से कौन सा पदार्थ बनता है? कैल्शियम क्लोराइड, विरंजक चूर्ण, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल या जल। तो सही आंसर जो विरंजक चूर्ण है। हल्दी, लिटमस पत्र आदि किस प्रकार का सूचक है? संश्लेषित, प्राकृतिक, प्राकृतिक एवं संश्लेषित या अन्य। सही आंसर देखते हैं प्राकृतिक। अगला क्वेश्चन, अपच का उपचार करने के लिए निम्न में से कौन सी औषधि का उपयोग होता है? एंटासिड, एंटीबायोटिक, एनाल्जेसिक या एंटीसेप्टिक। तो सही आंसर जो है एंटासिड है। अगला क्वेश्चन, निम्न में कौन ऑक्सीकरण नहीं है? दहन, अवक्षेपण, भोजन का पचना या श्वसन। सही आंसर देखते हैं अवक्षेपण जो है ऑक्सीकरण नहीं है। क्षेपीय अभिक्रिया, विघटन अपक्रिया। तो सही आंसर जो है ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। कॉपर चूर्ण को वायु में गर्म करने पर उसकी सतह पर कॉपर कॉपर ऑक्साइड की एक परत जम जाती है। इस परत का रंग कैसा है? काली, श्वेत, पीला, भूरा। सही आंसर जो है काली। और अगला क्वेश्चन, साग सब्जियों का विघटन विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस अभिक्रिया का उदाहरण है? ऊष्माशोषी, ऊष्माक्षेपी, प्रतिस्थापन, उभयगामी। सही आंसर जो है ऊष्माक्षेपी है। अगला क्वेश्चन, सोडियम हाइड्रोक्साइड का पी एच मान लगभग है ग्यारह है, बारह है, तेरह है, चौदह है। सही आंसर चौदह है। सोडियम हाइड्रोक्साइड का पी एच मान चौदह है। किसी उदासीन विलयन का पी एच मान है सात है, दो है, नौ है, ग्यारह है। सही आंसर देखते हैं सात। किसी उदासीन विलयन का पी एच मान सात है। दांत का मसूरा किस पदार्थ का बना है जो काफी कठोर है?
Copper chloride, calcium phosphate, calcium carbide, calcium carbonate. सही आंसर जो है कैल्शियम फास्फेट है। इमली में कौन सा अम्ल है? मेथेनाइक अम्ल, टार्टरिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल या ऑक्जेलिक अम्ल। सही आंसर टार्टरिक अम्ल। इमली में टार्टरिक अम्ल है। उपचयन अपचयन अभिक्रिया को क्या कहते हैं? ऊष्माशोषी अभिक्रिया, रेडॉक्स अभिक्रिया, अवक्षेपण अभिक्रिया या ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। सही आंसर रेडॉक्स अभिक्रिया है। अगला क्वेश्चन, दानेदार जस्ता पर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल डालने पर कौन सा गैस उत्सर्जित होता है? Hydrogen gas, sulphur dioxide, oxygen gas या कोई नहीं। सही आंसर हाइड्रोजन गैस है। सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में पौधे सी ओ टू और जल से अपना भोजन ग्लूकोज तैयार करते हैं। यह कौन सी अभिक्रिया है? विस्थापन, विघटन, प्रकाश रासायनिक या अवक्षेपण। सही आंसर प्रकाश रासायनिक। चलिए चलते अगले क्वेश्चन की ओर। जिंक तथा लेड कॉपर की अपेक्षा कम क्रियाशील हैं, अधिक क्रियाशील हैं, समान क्रियाशील हैं या अन्य। सही आंसर अधिक क्रियाशील हैं। अंगूर का किण्वन करना एक रासायनिक परिवर्तन, भौतिक परिवर्तन, रासायनिक और भौतिक दोनों परिवर्तन या अन्य। सही आंसर जो है रासायनिक परिवर्तन है। अगले क्वेश्चन, मैग्नीशियम के रिबन के दहन होने पर किस प्रकृति का लौ उत्सर्जित होता है? लाल और चमकदार, नीला चमकदार, श्वेत चमकदार या हरा चमकदार। सही आंसर श्वेत चमकदार है। सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है? लैक्टिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल, मेथेनाइक अम्ल, एसिटिक अम्ल। सही आंसर एसिटिक अम्ल है। अगला क्वेश्चन, निम्न में कौन विजातीय यौगिक है? प्लास्टर ऑफ पेरिस, खड़िया, संगमरमर, चूना पत्थर। सही आंसर जो है यह है प्लास्टर ऑफ पेरिस। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नींबू के रस का पी एच मान लगभग होता है दस है, दो दशमलव दो है, बारह है, चौदह है। सही आंसर दो दशमलव दो है। अगला क्वेश्चन, मधुमक्खी के डंक मारने पर किस पदार्थ से उपचार करना लाभकारी है? Baking soda, sodium carbonate, sodium chloride या अन्य। बेकिंग सोडा, मधुमक्खी के डंक मारने पर बेकिंग सोडा से उपचार करना लाभकारी है। अगला क्वेश्चन, मुंह साफ करने के लिए किस प्रकार के मंजन का व्यवहार करना चाहिए जिससे कि दंत क्षय रोका जा सके? अम्लीय दंत मंजन, क्षारकीय दंत मंजन, उदासीन दंत मंजन या सभी। तो क्षारकीय दंत मंजन इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन, निम्न में कौन अधातु विद्युत का कुचालक है? ग्रेफाइट, कैप, कॉपर, सल्फर, हीरा। सही आंसर ग्रेफाइट है। ये अधातु होते हुए भी विद्युत की सुचालक है ग्रेफाइट। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस धातु को चाकू से काटा जा सकता है? मैग्नीशियम, सल्फर, सोडियम, क्रोमियम। सही आंसर जो है सोडियम है। सोडियम को चाकू से काटा जा सकता है। जस्ता के अयस्क हैं zinc blende, bauxite, sodium chloride, cinnabar. सही आंसर जो है जिंक ब्लेड है। एल्यूमिना का विद्युत अपघटन करने पर एनोड पर कौन सी गैस जमा होती है? Hydrogen gas, nitrogen gas, carbon dioxide gas या ऑक्सीजन गैस। सही आंसर है ऑक्सीजन गैस।
इस्पात में कितना प्रतिशत कार्बन है? तीन परसेंट, चार परसेंट, दो परसेंट, पाँच परसेंट। सही आंसर दो परसेंट। कौन सी धातु है जो अधिक ताप पर भी ऑक्सीजन से अभिक्रिया नहीं करती है? लोहा, सोना, पोटेशियम, एल्यूमिनियम। सोना, सोना जो है धातु वह धातु है जो अधिक ताप पर भी ऑक्सीजन से अभिक्रिया नहीं करती है। कौन सा धातु जल में डालने पर तैरने लगते हैं? Calcium, nickel, magnesium, potassium. सही आंसर कैल्शियम है, जो कि जल पर डालने पर तैरने लगता है। एक धातु के टुकड़े के पतले तार खींचे जा सकते हैं। यह धातु के किस गुणधर्म के लिए उत्तरदायी है? तन्यता, कठोरता, आघातवर्धता या चालकता। सही आंसर है तन्यता। तन्यता के कारण ऐसा होता है। इसमें से कौन सी धातु चमकीला है? Carbon, iodine, sulphur, bromine. सही आंसर ब्रोमीन है, ब्रोमीन चमकीली होती है। चलिए अगला क्वेश्चन, धातु के बर्तन में खाना बनाया जाता है क्योंकि वह ऊष्मा का सुचालक है, अर्धचालक है, कुचालक है, चालक सुचालक दोनों है। सुचालक है। चलिए अगला क्वेश्चन, कौन सी धातु जल के साथ अभिक्रिया करती है? सोना, पोटेशियम, सिल्वर, लेड। पोटेशियम जो है जल के साथ अभिक्रिया करती है। आयनिक यौगिक के गलनांक एवं क्वथनांक निम्न होते हैं, उच्च होते हैं, समान होते हैं, सभी कथन सत्य हैं। सही आंसर उच्च होते हैं। सो गाइस ये थे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये chemistry के, जो chemistry रसायन रसायन vigyan के हैं। और इस प्रकार वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो पे। और डिस्क्रिप्शन में जाकर इंस्टाग्राम और फेसबुक का हमारा जो पेज है उसे भी लाइक और सब्सक्राइब करिए और कमेंट करिए और शेयर करिए। Thank you.